सर आपका नाम क्या है?
विनय सिंह राजपूत, मैं हिंदू युवा वाहिनी से तहसील प्रभारी हूँ और प्रतिनिधि सदस्य जिला पंचायत हूँ पूरे ढलाई तृतीय से।
जी जी। सर, जैसा कि जानकारी में आया है कि सेमाउर ग्राम पंचायत में कुछ बंदरों की रहस्यमय ढंग से मौत हो गई है, इस प्रकरण में आपका क्या कहना है?
ये मेरी जानकारी में रात में आया, करीब 11 बजे मैंने जब ये घटना देखी तो बहुत ही तकलीफ़ हुई।
जी। हम्म
मैंने कई अपने भाइयों को फ़ोन किया, मैंने कहा जाके मौके पे जायजा लें क्या है।
हम्म।
सुबह हुआ, मैं तुरंत यहाँ मौके पे पहुँचा हूँ। बड़ी निंदनीय घटना है। जगह जगह गांव के चारों तरफ बंदर मरे हुए पाए गए।
जी
वास्तव में ये हृदय विदारक घटना है। बहुत क्रूरतापूर्वक निर्जीव एक जो क्रूरतापूर्ण व्यवहार किसी ने किया है, ऐसा नहीं होना चाहिए। पशु भी हमारे समाज के हिस्सा हैं, उनके साथ भी एक सामाजिक व्यवहार होना चाहिए। काफ़ी निंदनीय घटना है। मौके पे पुलिस प्रशासन मौजूद है। 3-4 बंदर अभी मौके पे हम लोग वहाँ पहुँचे हैं तो डेड बॉडी मिली है, उनका अंतिम संस्कार कराया गया है और कई बंदरों को पोस्टमार्टम के लिए भेजा गया है।
जी।
पोस्टमार्टम में जो भी रिपोर्ट आती है उसके बाद विधिक कार्रवाई जो भी बन पड़ेगा विधिक कार्रवाई कराया जाएगा। और इस तरह की घटना से समाज शर्मिंदा है। इस तरह की घटना जिसने भी किया है उसके खिलाफ जितना बन पड़ेगा मजबूती से हम लोग पैरवी करेंगे ताकि दोबारा इस तरह की घटना ना दोहराई जाए।
जैसा कि स्थानीय ग्राम प्रधान जो होता है, गांव का मुखिया होता है, क्या आपकी उनसे कुछ वार्ता हुई इस संबंध में?
नहीं, उनसे वार्ता क्या हुई, जो जानकारी मिली है कि गांव के कई काफ़ी लोग जब उनको ये घटना की पता चला कि हाँ ये गांव से बाहर गई है घटना, या आप पत्रकार बंधुओं के बीच में ये घटना गई है, तो ये काम ज़रूर किए हैं कई लोग कि उसको छुपाने का प्रयास किया गया है।
जी
उसको रेडियो में भर के, थैलियों में भर के उसको जो है पास में जो ग्रामीणों द्वारा पता चला है पास के ही बड़ी नहर में उसको फिंकवाने का काम किए हैं।
जी जी।
सर, क्या यहाँ पे ग्राम प्रधान मौके पर मौजूद थे?
हाँ, मौके पे ज़रूर मौजूद थे, लेकिन जो देखने को मिल रहा था कि वो किसी भी तरह का सहयोग वाली भावना से नहीं मौजूद थे।
उनका
मौजूद ज़रूर थे लेकिन सहयोग वाली बातें नहीं दिखी।
क्रूर कृत्य को छुपाने की कोशिश कर रहे थे।
करने में भी उनका एक महत्वपूर्ण भूमिका रही है।
प्रधान की भूमिका रही है इस कृत्य को छुपाने में।
जी बिल्कुल रही है। कृत्य को छुपाने में प्रयास किए हैं, क्योंकि जब मैं मौके पे पहुंचा और कोतवाल साहब आए हुए थे तो इस तरह की वो लोग स्टेटमेंट दे रहे थे कि नहीं नहीं कोई भी बंदर नहीं मरा है और ऐसा है वैसा है। फिर ये तो कहो हम लोग
कल से जब से जानकारी हुई है मीडिया वालों को कि यहाँ पे बहुत सारे बंदर मिले हैं, लोग आना शुरू हुए हैं, तब से प्रधान का ये खेल चल रहा है कि यहाँ से गायब करा दो, किसी तरह ये खबर बाहर ना जा पाए।
जी, आपका नाम क्या है?
कर्णवीर सिंह, सेमौर निवासी जी।
आप इसी गांव के निवासी हैं? अच्छा, प्रधान जी का नाम क्या है?
राजन तिवारी।
राजन तिवारी। उनका क्या कहना है इस संबंध में?
कहना कुछ नहीं, आप लोग जब आए थे, अभी टीम आई है तब देख रहे थे, आप छुपाने की कोशिश कर रहे थे, कह रहे थे कोई बंदर नहीं मरा है, और जब भी आप लोगों के सामने अभी 3-4 लाशें मिली हैं बंदरों की, और सरासर एकदम छुपाने की कोशिश कर रहे हैं।
जी बिल्कुल। विनय जी, आप प्रशासन से क्या डिमांड करेंगे इसमें?
प्रशासन से ही मांग करेंगे, अभी देखा जाएगा। अभी तो तहसील कोतवाल साहब यहाँ दरियाबाद कोतवाल साहब मौजूद थे आप लोगों के बीच में।
जी
अभी सीओ साहब से बात किया जाएगा, एसपी साहब से भी बात किया जाएगा, डीएम साहब से बात किया जाएगा, क्योंकि ये बहुत ही निंदनीय घटना है।
जी।
आज मंगलवार है, हम लोग आराध्य मानते हैं बजरंग बली को, उनकी सेना है, उनकी सेना के साथ अगर इस तरह की क्रूरता हुई है, हमारे समाज के लोगों ने जिसने भी किया है उसके खिलाफ जितना बन पड़ेगा उतना हम लोग मजबूती से कड़ी से कड़ी कार्रवाई की मांग किया जाएगा।